Hello friends, welcome to new Oxford education. चलिए आज हम एडुटेरिया का Bihar daroga यह pratice set है, यह आपका वॉल्यूम वन है। इसमें आपका वन से लेकर पंद्रह टेस्ट दिया है, तो आपको हम प्रत्येक दिन एक टेस्ट करवाएंगे, इसी तरह से पंद्रह टेस्ट हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, कौन सा सही है? ऑप्शन ए है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कपास के उत्पादन करने वाले पहले व्यक्ति थे, यह बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन आपका है कि जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल है, तो यह है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, जिसका अर्थ होता है सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण, ऑप्शन सी हो जाएंगे, यानी टू का आंसर ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number three. Next question है कि चोल अभिलेखों के अनुसार जैन संस्थानों को दान में दी जाने वाली भूमि को क्या कहा जाता था? इसे कहते थे पल्ली छादनम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। फोर है कि विशाखा दत्त द्वारा रचित मुद्रा राक्षस में कौन सा भाषा में लिखी गई है? तो यह लिखी गई आपका संस्कृत भाषा में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस शासन के शासनकाल में भारत का पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ? तो यह हुआ था आपका शेरशाह सूरी के समय में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स कि निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में मुगलों और मराठों के बीच द्वंद्व प्रारंभ हुआ था? तो यह हुआ था आपका औरंगजेब के समय में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number seven. Question number seven आपका कि भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहते हैं? तो इसे कहते हैं लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, यानी पिता कहा जाता है, लॉर्ड रिपन हो जाएंगे, ऑप्शन ए। लॉर्ड रिपन के समय में ही याद रखिएगा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में नियमित जनगणना प्रारंभ हुआ था। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में उसके समय से प्रत्येक दस वर्ष पर यह जनगणना शुरू हो गया, जो अभी तक चलते आ रहा है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन है कि ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कब हुआ? तो यह हुआ आपका अठारह सौ छप्पन में। अठारह सौ छप्पन में आपको ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कर दिया कौन? लॉर्ड डलहौजी ने। लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन के आरोप में इसे अपने साम्राज्य में मिला लिया, यानी वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन के विरुद्ध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? यानी जो बंगाल विभाजन हुए थे इसके विरुद्ध में स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया, किया गया था, तो यह किया था आपका सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ऑप्शन ए हो जाएंगे। एक चीज़ ध्यान रखिएगा आप कि बंगाल विभाजन आपको 20 जुलाई 1905 को घोषणा हुआ था बंगाल विभाजन का, जो आपका 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हो गया, यानी बंगाल का विभाजन हो गया। इसी के विरुद्ध में आपका 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो ये डेट भी आप ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, क्वेश्चन है कि किस व्यक्ति, सॉरी क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है कि किस व्यक्ति ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो यह किया था Subhash Chandra, sorry Subhash Chandra Bose, option C हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन है कि सत्य शोधक समाज की स्थापना हुई थी, तो यह किया था ज्योतिबा फूले आपका अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह आपका कि अटला देवी मस्जिद का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? तो यह किया था आपका इब्राहिम शाह शर्की, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी के समय भू राजस्व की दर उपज का कितना भाग था? तो यह सबसे अधिक था आपका फिफ्टी परसेंट, यानी वन बाय टू भाग, इसको बोल सकते हैं फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट थे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान अपने नागरिकों को की समानता का वचन देता है, प्रतिष्ठा और अवसर की स्वतंत्रता का वचन देता है। यह भारत का आपके प्रस्तावना में इसका उल्लेख किया गया है। कहाँ किया गया? प्रस्तावना में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी समिति ने कौन सी समिति मूल कर्तव्य को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया था? तो यह दिया था आपका सरदार स्वर्ण सिंह समिति, जो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा से लागू किया गया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह है आपका कि अनुसूचित जनजाति को संरक्षण के लिए एक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र के रूप में घोषणा करने की शक्ति किसके पास होती है? तो यह होती है आपका राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह अनुसूचित जनजाति के लिए अनुसूचित क्षेत्र को घोषित कर सके। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन है कि ग्राम सभा निम्न में कौन शामिल होता है, यानी ग्राम सभा में कौन शामिल होते हैं? ऑप्शन ए है गांव विशेष में रहने वाले व्यक्ति, ऑप्शन बी है वे सभी व्यक्ति जिनके नाम गांव विशेष में पंचायत के लिए मतदाता सूची में दर्ज है। बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। ग्राम सभा में आपको गांव के वे सभी सदस्य शामिल होते हैं जो आपका मतदाता सूची में शामिल हो। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन है कि क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर अठारह है कि संविधान का संविधान का निम्न से कौन सा संविधान संशोधन केंद्र और राज्यों में मंत्रिपरिषद के मंत्रियों का अधिकतम संख्या सीमित करता है? अधिकतम संख्या आपका है पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट से आप अधिक मंत्री नहीं बना सकते। यह किया गया आपका इक्यानवा संविधान संशोधन 2003 के द्वारा। यह कब किया गया? इक्यानवा संविधान संशोधन 2003 के द्वारा, याद रखिएगा, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन उन्नीस आपका कि निम्न से कौन सा एक संवैधानिक संस्था नहीं है? तो संघ लोक सेवा आयोग यह संवैधानिक संस्था है, राज्य लोक सेवा आयोग यह भी है, वित्त आयोग यह भी है और नीति आयोग यह नहीं है, क्योंकि नीति आयोग आपको एक जनवरी 2015 को आपका योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया था। तो नीति आयोग आपका यह एक गैर संवैधानिक संस्था है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका। क्वेश्चन है कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? तो यह थे आपका Jawaharlal Nehru, option number B हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय का प्रावधान है? तो यह आपका अनुच्छेद 241 में, यह आपका अनुच्छेद 241 में है। जबकि आपका राज्य के लिए आपका उच्च न्यायालय का प्रावधान करता है अनुच्छेद 214 में। इसमें उल्लेख है कि सभी राज्यों के लिए आपका उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है, यह आपका अनुच्छेद 214 में। जबकि आपका अनुच्छेद 231 में एक या एक से अधिक राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है, इसे आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है। ऑप्शन ए है संसद के सभी सदस्यों द्वारा, ऑप्शन बी है प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा, ऑप्शन सी है लोकसभा के सभी सदस्य द्वारा। बिल्कुल सही होगा, लोकसभा के सभी सदस्य द्वारा लोकसभा के स्पीकर को चुनाव करते हैं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की आधिकारिकता में आते हैं? यह आपका मूल अधिकारों का प्रवर्तन, ऑप्शन सी हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा कि मूल अधिकार का प्रवर्तन यानी उच्च न्यायालय का सुप्रीम कोर्ट के पास है अनुच्छेद बत्तीस के तहत, जबकि आपको हाई कोर्ट के पास है अनुच्छेद 226 के तहत। यानी सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद बत्तीस के तहत रिट जारी कर सकते हैं और हाई कोर्ट आपका 226 के तहत रिट जारी कर सकते हैं। ये अनुच्छेद भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि स्वर्णम चतुर्भुज यानी गोल्डन ट्रायंगल एक विशेष क्षेत्र है जो मादक द्रव्यों के तस्करी के लिए प्रसिद्ध है। इनमें से कौन सा देश इस त्रिभुज का भाग नहीं है? तो इसका भाग आपका थाईलैंड है, म्यांमार है, लाओस है, लेकिन इसका भाग कंबोडिया नहीं है। तो आपका आंसर हो जाएगा कंबोडिया। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय प्रवासी दिवस आपको पता होगा कि 9 जनवरी को मनाते हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस आपको 18 दिसंबर को मनाते हैं, ऑप्शन बी हो जाएंगे। 18 दिसंबर को मनाते हैं, ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन है कि लोसुंग त्यौहार कहाँ लोकप्रिय है? लोसुंग त्यौहार कहाँ लोकप्रिय है? तो यह आपका सिक्किम का लोकप्रिय त्यौहार है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन है कि यूनेक्स कप किस खेल से संबंधित है? यूनेक्स कप किस खेल से संबंधित है? तो यह आपका बैडमिंटन से, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट। क्वेश्चन है कि सूरजताल झील किस राज्य में स्थित है? तो यह आपका है हिमाचल प्रदेश में स्थित, ऑप्शन बी हो जाएंगे। सूरजताल झील कहाँ है? हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन है कि इकोसिस्टम का सही परिभाषा क्या है? ऑप्शन ए है कि परस्पर क्रिया करने वाले जीव समुदाय, ऑप्शन बी है किसी स्थान का अजीवीय घटक, ऑप्शन सी देख लेते हैं। ऑप्शन सी है आपका, ऑप्शन सी है कि पृथ्वी और वायुमंडल का क्षेत्र जहां जीव रहते हैं। ऑप्शन डी है कि जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र कितने प्रतिशत होनी चाहिए? तो यह होना चाहिए आपका thirty three point three percent, option number D. लेकिन अभी आपको भारत में वन क्षेत्र है वो है इक्कीस परसेंट, लेकिन इसमें वृक्ष लगा दीजिए तो ये होता है चौबीस परसेंट। वृक्ष को लगाकर चौबीस परसेंट है और वन है इक्कीस परसेंट, लेकिन होना चाहिए कितना? तो थर्टी थ्री परसेंट। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। थर्टी वन है कि एम्फीफाइट्स पौधे बहुत अधिक विकसित होने वाले पौधे हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर रहते हैं, क्यों? जल ग्रहण करने के लिए, भोजन प्राप्त करने के लिए, यांत्रिक मदद हेतु। तो यह होगा यांत्रिक मदद हेतु, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा कह रहा है सही सुमेलित नहीं है? तो सिमलीपाल, ये आपका जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है।
तो सिमलीपाल उन्नीस सौ चौरानवे बिल्कुल सही है, ये आपका मैचिंग सही है। बी है सिमलीपाल उड़ीसा में, ध्यान रखिएगा। बी है कंचनजंगा जो सिक्किम में है, इसका स्थापना दिया यहाँ 2002, ये गलत है, 2002 में नहीं किया है, ये हुआ आपका 2000 ईस्वी में हुआ था, तो बी आपका गलत है। नोकरेक 1988, पन्ना 2011 बिल्कुल सही है। नोकरेक है मेघालय में, पन्ना है मध्य प्रदेश। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन है कि क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट कौन सा है? यह करंट अफेयर क्वेश्चन है। तो यह आपका है केरल। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट है केरल। एक ही और ध्यान रखिएगा कि गुजरात जो हाईकोर्ट है, गुजरात जो हाईकोर्ट है यह आपका है कि लाइव प्रकाशन करने वाला पहला हाईकोर्ट, जो निर्णय होते हैं इसका लाइव प्रकाशन करने वाला है आपका गुजरात हाईकोर्ट पहला हाईकोर्ट है। तो दोनों क्वेश्चन आप ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार द्वारा शाबाश ऐप को जारी किया है? तो यह क्या आपका है 34 को जाएगा तमिलनाडु। कौन क्या है? तमिलनाडु। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन है कि हाल ही में संगम नौसेना अभ्यास का आयोजन भारत ने किस देश के साथ किया है? संगम नौसेना योज नौसेना आयोजन किया है, अभ्यास किया है, यह क्या आपका चीन के साथ। किसके साथ किया है? चीन के साथ किया है। कहाँ किया है? यह किया है गोवा में। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ में शामिल होने वाला एक सौ सैंतीसवां देश, सतासीवां देश कौन सा है? तो यह आपका है टोंगा। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान रखिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहाँ पर Bihar daroga के लिए सभी मटेरियल मिल जाएंगे और आपको सभी प्रैक्टिस सेट जितना भी आएंगे आपका एडुटेरिया का या और भी पब्लिकेशन का, ये आपको यहाँ पर हम अपलोड करा देंगे आपको। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन है कि हिंदी विश्व सम्मेलन 2023 जिसका आयोजन फिजी में किया गया, तो एक क्वेश्चन तो आपका ये हो गया कि विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ, तो ये हुआ आपका फिजी में। इनमें भारत की तरफ से कौन प्रतिनिधित्व किया है? तो यह किया है हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने, ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38। 38 है आपका कि भारत सरकार ने भूकंप प्रभावित देशों देश तुर्की और सीरिया की मदद के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? तो यह चलाया था ऑपरेशन दोस्त, ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑपरेशन दोस्त चलाया था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन है कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो यह है अमेरिका, भारत है इसमें चौथा स्थान पर।
कौन है पहला है? अमेरिका। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष 2023-24 के दौरान देश का जीडीपी विकास दर कितना रहने का अनुमान है? यह है आपका सिक्स से six point eight percent, six से six point eight percent, option B हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि दूध उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? तो यह आपका पहला, दूध में पहला स्थान है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन है कि अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित सुश्री अंशु का संबंध किस खेल से है? अंशु का संबंध किस खेल से है? तो यह आपका है कुश्ती से, ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43। ग्रैमी पुरस्कार 2023 हेतु एल्बम ऑफ द ईयर किसे चुना गया? एल्बम ऑफ द ईयर किसे चुना गया? यह चुना गया आपका हैरी हाउस, ऑप्शन बी हो जाएंगे। जबकि सॉन्ग ऑफ द ईयर चुना गया जस्ट लाइक इट, दोनों ध्यान रखिएगा, song of year just like it और album of the year Harry House. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध पुस्तक विक्ट्री सिटी के लेखक कौन है? यह है Salman Rushdie, option B A हो जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन है कि विश्व कैंसर 2023 का थीम क्या है? विश्व कैंसर दिवस 2023 का थीम क्या था? 2023 का थीम क्या था? तो यह है आपका close the care gap, close the care gap. आपको ध्यान रखना चाहिए कि विश्व कैंसर दिवस हम आपको 4 फरवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 4 फरवरी को विश्व कैंसर डे मनाते हैं। आगे आपका क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन है कि status sorry statue of knowledge को स्थापित किया गया। और स्टैच्यू ऑफ नॉलेज को स्थापित किया गया, यह किया गया आपको महाराष्ट्र में। यह एक प्रतिमा है, भीमराव अंबेडकर जी का प्रतिमा है जो लगभग 70 फुट का है। इसे स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का नाम दिया गया। कहाँ स्थापित हुआ? महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन है कि जनवरी 2023 में आए रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत सब, भारत का, का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? यह है नई दिल्ली, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48। इसमें दिया गया आपका एक साइड दिया है राज्य और दूसरे साइड दिया है राज्यपाल। इसमें कह रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा गलत है।
तो देखिए अरुणाचल प्रदेश कैरी परनाइक बिल्कुल सही है। मेघालय फागू चौहान बिल्कुल, यह पहले Bihar का राज्यपाल थे, अब आपको मेघालय का राज्यपाल बन गए हैं। फिर आपका झारखंड सीपी राधाकृष्णन, यह भी सही है। डी है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में दिया है गणेश लाल, ये आपका गलत है, महाराष्ट्र में गणेश लाल नहीं है, यहाँ है रमेश बैस, ध्यान रखिएगा राम महाराष्ट्र का राज्यपाल है रमेश बैस, आपका ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49, 49 आपका कि हाल ही में तुलसीदास बलराम का निधन हो गया, इसका संबंध किस क्षेत्र से था? तो यह था आपका खेल से, यह एक फुटबॉलर थे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 50, क्वेश्चन है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो यह बने हैं संगीता वर्मा, ऑप्शन ए हो जाएंगे, संगीता वर्मा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51, क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय धम्म सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह किया गया भोपाल में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। कहाँ किया गया? भोपाल में, और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने इसका उद्घाटन किए थे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 52, क्वेश्चन है कि हाल में दयानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाई गई? तो यह मनाई गई दो सौवां जयंती, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं 53 number question, question number 53 है। क्वेश्चन है कि हाल ही में दुनिया का सॉरी हाल ही में किसके द्वारा दुनिया के सबसे लंबी प्लेटफॉर्म का उद्घाटन हुबली में किया गया? यानी अब सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ बना है? तो हुबली में, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यह क्या आपका नरेंद्र मोदी, भारत के प्रधानमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है। यह आपका हुबली कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54, नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। यह बने आपका रामचंद्र पौडेल, रामचंद्र पौडेल, यानी इससे पहले थे विद्या देवी भंडारी, विद्या देवी भंडारी के स्थान लेंगे रामचंद्र पौडेल, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 55, हाल ही में किस राज्य में आयुषांग उत्सव मनाया गया? यह मनाया गया आपका मणिपुर में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। 55 का आपका ऑप्शन बी हो जाएंगे।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56। 56 है कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया? महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? यह किया गया अप्पा साहेब धर्माधिकारी, ऑप्शन ए। आगे है क्वेश्चन आपका नेक्स्ट 57 क्वेश्चन है कि वंदे भारत ट्रेन का संचालन करने वाला पहली करने वाली पहली महिला ड्राइवर कौन बनी है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। तो यह बनी आपका, ध्यान रखिएगा, सुरेखा यादव, ऑप्शन बी हो जाएंगे, सुरेखा यादव ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 58 क्वेश्चन है कि रबी फसल की बुआई की जाती है, तो यह की जाती है अक्टूबर नवंबर में। रबी फसल की बुआई अक्टूबर नवंबर में करते हैं और मार्च अप्रैल में इसकी कटाई की जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 59 क्वेश्चन है कि जूट उत्पादन में अग्रणी राज्य है, तो जूट में सबसे आगे है आपका पश्चिम बंगाल और सेकंड पर स्थान है Bihar का, ध्यान रखिएगा, first Paschim Bengal second Bihar. Next है कि किस भारतीय किस भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से लगती है? किस भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से लगती है? ध्यान रखिएगा 60 की जगह आपका अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है 61 क्वेश्चन है कि भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में वर्षा होती है किसके कारण से? तो यह होती है आपका पश्चिमी विक्षोभ के कारण, ऑप्शन बी हो जाएंगे, पश्चिमी विक्षोभ। नेक्स्ट है कि कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है, तो यह जाना जाता है सैंटोस, यह एक ब्राजील का शहर है सैंटोस। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 63 क्वेश्चन है कि नंदा देवी चोटी किस हिमालय का भाग है? नंदा देवी चोटी किस हिमालय का भाग है? यह आपका है कुमायूं हिमालय का भाग है, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे है क्वेश्चन 64 क्वेश्चन है कि द्वीपों का समूह लक्षद्वीप है। द्वीपों का समूह लक्षद्वीप है, यह आपका प्रवाल द्वारा निर्मित यानी प्रवाल भित्ति द्वारा निर्मित, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 65 क्वेश्चन है कि दूध गंगा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? दूध गंगा निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो यह है आपका चिनाब का, चिनाब का सहायक नदी है। नेक्स्ट है, यह क्वेश्चन आपका साइंस का है। भार यानी वेट का एसआई मात्रा क्या होता है? यह होता है आपका न्यूटन। वेट का एसआई यूनिट होता है न्यूटन, जबकि द्रव्यमान का होता है किलोग्राम।
आगे देखते हैं नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, यहाँ से साइंस से स्टार्ट है, यानी सिक्सटी सिक्स से साइंस स्टार्ट है। सिक्सटी सेवन है कि निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर वस्तुओं के देखने के लिए पनडुब्बी में उपयोग किया जाता है? यह करते हैं पेरिस्कोप, ऑप्शन बी हो जाएंगे पेरिस्कोप। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, क्वेश्चन है कि यदि कार्य का मान धनात्मक हो तो जिस निकाय पर कार्य हो रहा है क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी जिस पर यह कार्य हो रहा है यानी वर्क हो रहा है इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो उसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी, इसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि यदि दो कणों के बीच की दूरी बढ़ जाती है तो उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए यह आपका एक फोर्स होता है गुरुत्वाकर्षण बल G M one M two by R square. तो देखिए ध्यान, तो जैसे जैसे दोनों मास के बीच का दूरी बढ़ेंगे तो फोर्स का वैल्यू घटेगा, क्योंकि आपका आर नीचे में है। तो ये आपका आर जैसे जैसे बढ़ेगा तो ये पूरा वैल्यू घटेगा। तो बीच का दूरी जैसे जैसे बढ़ेंगे फोर्स का मान घटेंगे, और दूरी जैसे जैसे घटेंगे फोर्स का मान बढ़ेंगे। तो यानी ध्यान रखिएगा फोर्स होता है वह inversely proportional to R square. तो यहाँ क्वेश्चन है कि कणों के बीच की दूरी बढ़ी जाती है तो बल क्या होंगे, तो बल आपका कम हो जाएंगे यानी घट जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, क्वेश्चन है कि उत्प्रेक्ष बल और भार कार्य करते हैं, यानी आपका बॉयंसी फोर्स और वेट काम करते हैं। ध्यान रखिएगा कोई भी वस्तु आप जब वाटर में ले जाते हैं तो इस पर एक वेट लगता है, वेट तो हमेशा लगता है एम जी नीचे की ओर, लेकिन वाटर में जब ले जाएगा तो इसके एक ऊपर लगता है एक बॉयंसी फोर्स आता है रो भी जी, एक बॉयंसी फोर्स लगते हैं। ध्यान रखिएगा बॉयंसी फोर्स हमेशा वेट के विपरीत दिशा में ही लगते हैं। तो कहाँ लगते हैं, तो विपरीत दिशा में। जब कभी आप नदी में कूदते होंगे या तैरते होंगे तो देखते होंगे नीचे से ऊपर की ओर फेंक रहा है, तो यही बॉयंसी फोर्स रहता है। जैसे हम कूदते हैं तो मेरा वेट नीचे की ओर लगता है और बॉयंसी फोर्स के कारण वो हम ऊपर आ जाते हैं। तो अपने प्रैक्टिकल करके भी देख सकते हैं। तो ये दोनों विपरीत दिशा में काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है कि निम्न से क्या तरंग की विशेषता नहीं है। आयाम है, तरंगदैर्ध्य यानी आपका वेवलेंथ है, आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी यह भी है, लेकिन मीडियम नहीं है। ऑप्शन डी हो जाएंगे इसका आंसर। आगे क्वेश्चन सेवेंटी टू, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प रासायनिक परिवर्तन है? दूध का दही में परिवर्तन होना, दूध का दही में परिवर्तन होना या बिल्कुल रासायनिक परिवर्तन है। रासायनिक परिवर्तन में कोई नया चीज़ बनेंगे, जबकि भौतिक परिवर्तन में नया चीज़ बनेंगे, इसे वापस भी हो सकते हैं। तो जैसे सूक्ष्म बर्फ का सब्लिमेशन, तो ये बर्फ़ जो है पिघल के पानी बन सकते हैं, पानी से बर्फ़ बन सकते हैं, तो ये आपका है भौतिक परिवर्तन। लेकिन दूध से जब दही बना देंगे तो दही से हम दूध नहीं बना सकते हैं, इसीलिए यह आपका रासायनिक परिवर्तन। तो दोनों में आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका सेवेंटी थ्री कि निम्नलिखित में से किसमें परमाणु की अविभाज्यता के बारे में बताया, सॉरी निम्नलिखित में से किसने परमाणु की अविभाज्यता के बारे में बताया था? यह बताया आपका डाल्टन ने, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव है कि निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में होते हैं? तो आप लोग इससे पहले जानते होंगे कि ब्रोमीन होते हैं और पारा होते हैं जो समान ताप पर द्रव में होते हैं, लेकिन गैलियम भी आपका सामान्य ताप पर सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में रहते हैं, इसे भी आप ध्यान रखिएगा, गैलियम। नेक्स्ट आपका सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कौन यानी कौन सा किसी धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं है? तो दो एक तीन यानी हाइड्रोजन, हीलियम और लिथियम, ये आपका लिथियम का हो गया। और दो चार यानी छः दो आठ, तो आठ हो जाता है आपका छः दो आठ, आठ हो गया आपका ऑक्सीजन का, ये हो गया ऑक्सीजन। दो यानी आठ दो दस एक ग्यारह यानी ग्यारह होता है सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है। आठ दो दस एक, आठ दो दस तीन तेरह यानी ये हो गया एल्यूमिनियम, तो ये हो गया एल्यूमिनियम, ये हो गया सोडियम, ये हो गया लिथियम और छः दो आठ ये हो गया आपका ऑक्सीजन। ऑक्सीजन एक गैस है, ये आपका धातु नहीं है, ऑप्शन बी हो जाएंगे। आगे देखते हैं question number seventy six, question number seventy six question है कि निम्नलिखित में से किसी एक तत्व के भार की तुलना में एक मूल विशेषता माना जाता है। तो ये मानते हैं हम परमाणु क्रमांक को यानी एटॉमिक नंबर को, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका सेवेंटी सेवन क्वेश्चन है कि ऑक्सीकरण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से क्या होता है। तो ध्यान रखिएगा ऑक्सीकरण प्रक्रिया में ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ते हैं, आपको ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ते हैं यानी एक है तो यहाँ से दो हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। लेकिन ये तो आपको चार्ज दिख रहा है बढ़ते हैं, लेकिन प्लस चार्ज आता है इसमें इलेक्ट्रॉन घट रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रॉन की कमी होते हैं, ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉन की कमी होते हैं और जबकि अवकरण में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं question number seventy eight, question number seventy eight है आपका क्वेश्चन है कि यदि किसी लवण का पीएच मान शून्य है तो वह वह का लवण होता है, तो वह किसका लवण होते हैं? सख्त एसिड यानी स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस, बिल्कुल सही है, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस होते हैं, ऑप्शन ए हो जाएंगे। आगे क्वेश्चन नंबर 79 क्वेश्चन है कि जलीय विलयन जलीय विलयन में किसी अम्ल या क्षार में क्या परिवर्तन होता है? ऑप्शन ए है कि क्षार जल में ओ एच माइनस आयन निर्मित करते हैं, बिल्कुल सही है, जबकि अम्ल यानी अम्ल यानी आपका जल में H प्लस आयन देते हैं। ध्यान रखिएगा, अम्ल जल में H प्लस आयन देते हैं और क्षार जल में ओ एच माइनस आयन देते हैं। अम्ल का पीएच मान सात से कम होते हैं और जबकि क्षार का पीएच मान सात से अधिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि जब निष्क्रिय गैस का सॉरी उस निष्क्रिय सॉरी क्वेश्चन है कि उस निष्क्रिय गैस का नाम है जिसे आधुनिक आवर्त सारणी में सबसे पहले आवर्त में रखा गया है, तो यह आपका हीलियम, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 81 क्वेश्चन है कि अधातुओं का व्यापक उपयोग निम्न से किस में होता है? तो यह होते हैं खाद में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि कास्टिक सोडा जिसका रासायनिक नियम सूत्र होता है NaOH, ध्यान रखिएगा NaOH को बोलते हैं कास्टिक सोडा, इसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन डी हो जाएंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड ऑप्शन डी हो जाएंगे। आगे नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 83 क्वेश्चन है कि हेमेटोलॉजी का अध्ययन निम्न से किसका होता है? तो हेमेटोलॉजी होती है आपका रक्त का अध्ययन यानी ब्लड का अध्ययन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 84 नेक्स्ट है 84 कि पानी की कमी के कारण कोशिका के संकुचित भित्ति से अलग होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? अलग होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो यह कहते हैं प्लाज्मोलिसिस, ऑप्शन डी होंगे। नेक्स्ट है आपका 85 क्वेश्चन है कि हमारे शरीर में वसा संचयक ऊतक कौन सा है? वसा संचयक ऊतक कौन सा है? तो यह है एडिपोज ऊतक, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट है 86 क्वेश्चन है कि अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो यह कहते हैं विभेदन, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट है 87 क्वेश्चन है कि पादपों में सबसे प्रचुर मात्रा में उपस्थित तत्व है, तो यह है आपका कार्बन, ऑप्शन सी हो जाएंगे, सबसे अधिक होते हैं कार्बन।
नेक्स्ट आपका 88 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने सजीव वस्तुओं में लक्षणों की अनुवांशिक के सिद्धांत को प्रतिपादन करने में योगदान दिया? तो यह दिया ग्रेगर मेंडल ने, ऑप्शन सी हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 89 क्वेश्चन है कि जोंक निम्नलिखित में से किस संघ से संबंधित है? तो यह आपका एनिलिडा ग्रुप का संघ संबंधित है, एनिलिडा, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 90 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें हेमोटोन्ड दांत पाए जाते हैं? हेमोटोन्ड दांत पाए जाते हैं, तो यह पाया जाता है आपका हेमोटोन्ड दांत, यह पाया जाता है आपका मछली में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 91 क्वेश्चन है कि मनुष्यों के पाचन तंत्र में उत्सर्जित अम्ल कौन सा है? तो यह आपका एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एच सी एल। नेक्स्ट आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ninety one sorry ninety two question है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु जनित नहीं है? चेचक बिल्कुल है, इन्फ्लुएंजा भी है, खासरा भी है, लेकिन तपेदिक यानी टीबी नहीं है। यह आपका विषाणु जनित नहीं है, यह आपका बैक्टीरिया से होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 93 क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो यह था आपका पी बी महालनोबिस, ऑप्शन बी हो जाएंगे, P B Mahalanobis option B हो जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 94 क्वेश्चन है कि national academy of agriculture research management स्थित है, तो यह आपका है हैदराबाद में, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका 95 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित कीमत सूचकांकों में से केंद्र सरकार के कर्मचारियों की मजदूरी में क्षतिपूर्ति हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? तो यह करते हैं औद्योगिक कर्मियों के लिए उपभोक्ता कीमत सूचकांक, ऑप्शन बी हो जाएंगे। अब यहाँ से आपका 96 से 100 के बीच आपका मैथ का क्वेश्चन है, चलिए यहाँ से सोल्व करते हैं। 96 है कि 39 और 156 के बीच मध्य अनुपाती एक्स है और 20 और 36 के तृतीय अनुपात वाई है, तो सिक्स एक्स अनुपात तेरह वाई क्या होगा? सिंपल क्वेश्चन है। देखिए मध्य अनुपात एक्स है तो ये सिंपल आपका ये हो जाएगा रूट अंडर थर्टी नाइन गुने वन फिफ्टी सिक्स, ये आप कर लीजिएगा, और वाई हो जाएगा आपका ये तृतीय अनुपात है तो ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स गुने थर्टी सिक्स बटे ट्वेंटी फोर। यहाँ से आपका एक्स और वाई का मान आएगा और यहाँ रख दीजिएगा।
यहाँ सोल्व नहीं हो पाएगा, इसलिए इसको सोल्व कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन आपको हम बता दिया है। इसका आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन ए दो अनुपात तीन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन। यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है विश्राम को छोड़कर एक बस चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है और विश्राम सहित वो अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा है, तो प्रत्येक एक घंटे में बस कितने मिनट विश्राम करते हैं। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि यदि कोई व्यक्ति एक घंटा में विश्राम न करे यानी रुके नहीं तो यह जाता है चौंसठ किलोमीटर, जबकि वह रुकता है तो वह जाता है आपका अड़तालीस किलोमीटर, यानी वह देखिए एक घंटा में कितने किलोमीटर कम चलते हैं। तो चौंसठ माइनस अड़तालीस कीजिए तो आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका आठ आठ छः चौदह छः, sorry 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 forty eight है, सॉरी ये फोर्टी एट है ना, तो ये हो जाएगा आपका सोलह, यानी सोलह किलोमीटर एक घंटा में वो सोलह किलोमीटर कम चलते हैं। तो ये कितना विश्राम करते हैं, तो सोलह बटे चौंसठ हो जाएंगे गुने साठ, सोलह चौका चौंसठ और हो जाएगा पंद्रह चौका साठ, यानी वो आपको एक घंटा में पंद्रह मिनट विश्राम करते हैं। एक घंटा में वो आपका पंद्रह मिनट विश्राम करते हैं। ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका नाइन्टी एट, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन आपका कि यहाँ देखिए two plus root three into A दिया है बराबर two minus root three into B बराबर वन दिया है। देखिए ये तीनों बराबर है तो इसको हम इसके बराबर कर सकते हैं। तो यहाँ से आपका ए के वैल्यू आ जाएगा वन बटे टू प्लस रूट थ्री और यहाँ से आपका बी के वैल्यू आ जाएगा वन बटे टू माइनस रूट थ्री। तो ये आ गया आपका ए और वो बी का वैल्यू, जबकि हमसे पूछ रहा है one by A plus one by B. तो आप यहाँ से वन बाय ए का वैल्यू जब निकालिएगा तो ये देखिए ए का वैल्यू है आपका वन बटे ए का वैल्यू है वन बटे टू प्लस रूट थ्री, तो वन बाय ए का वैल्यू हो जाएगा आपका टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा और वन बाय बी का वैल्यू हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री। दोनों का ऐड करने के लिए तो root three plus root three minus कर दिए और दो दूनी चार बच गया, आपका हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी। यह बहुत ही आसान क्वेश्चन था।
ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका नाइन्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, यह भी आसान क्वेश्चन है। कह तीन साझेदारी ए बी सी क्रमशः चालीस हज़ार, अड़तीस हज़ार और बयालीस हज़ार लगाकर एक व्यापार करते हैं। एक वर्ष के अंत में वह पचपन हज़ार दो सौ रुपया का कुल लाभ कमाते हैं, तो एक का भाग कितना होगा। ये सिंपल है, देखिए जैसे पैसा है इसी अनुपात में उसको लाभ मिलेंगे। जैसा पैसा इन्वेस्ट किया है तो ये आप कर दीजिए चालीस अनुपात अड़तीस अनुपात बयालीस, ठीक। ये जिस रेशियो में आया है इसी रेशियो में उसको पैसा मिलेंगे, जैसे पैसा इन्वेस्ट किया वैसे लाभ मिलेंगे। तो ये आप इसको कीजिएगा तो यह आ जाएगा बीस, ये आ जाएगा आपका बीस, ये आ जाएगा उनतीस, सॉरी थर्टी एट है तो ये आ जाएगा उन्नीस, थर्टी एट है उन्नीस हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्कीस। ये आप तीनों का अनुपात निकाल लिए, यहाँ से आपका एक का भाग निकाल सकते हैं। ये जाएगा आपका बीस बटे तीनों को जोड़ दीजिए गुने पचपन हज़ार दो सौ, यहाँ से आपका वैल्यू आ जाएगा नाइन्टी नाइन का ऑप्शन नंबर ए आएंगे, ऑप्शन नंबर ए आ जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा अठारह हज़ार चार सौ। आगे देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन है ये आपका एक सौ नंबर क्वेश्चन है कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार है, एक उम्मीदवार को इकहत्तर प्रतिशत मत मिलता है और वह पाँच सौ छप्पन मतों से चुनाव जीत जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, दो आदमी वोट में खड़ा है तो एक आदमी को जब इकहत्तर परसेंट मिला तो दूसरा कितना मिला होगा, तो सौ में से माइनस कर दीजिए तो उनतीस परसेंट वोट मिला होगा। और जो ये जीत गया इकहत्तर परसेंट वाले, इसको देख लीजिए कितना परसेंट वोट अधिक मिला है, वही वोट आपको दिया है सात सौ छप्पन। तो सिंपल है आपका, क्या करना है आपका, इकहत्तर में से आपको उनतीस को माइनस करना है, इकहत्तर से आप उनतीस माइनस कीजिए तो यह आपका होगा नौ दो ग्यारह, इसमें से पहचान लीजिए छः तीन चार बयालीस, यह आ जाएगा बयालीस, यानी बयालीस परसेंट जो है वो है सात सौ छप्पन। ये आपका है बयालीस परसेंट है सात सौ छप्पन। यहाँ से एक आप एक परसेंट निकालिए तो सात सौ छप्पन बटे बयालीस, सौ परसेंट निकालिए गुने सौ कर दीजिए। यहाँ से आप कैलकुलेशन कीजिएगा तो ये आएगा आपका अठारह सौ, ऑप्शन सी आएंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। मैं अगले वीडियो में आपको सेकेंड इसका जो टेस्ट है वो सेकेंड टेस्ट लेकर आएंगे।